आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के फर्स्ट वीक के बारे में, यानी कि गर्भावस्था के शुरुआती लक्षणों में क्या-क्या शामिल है और शरीर में होने वाले बदलाव के बारे में। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। गर्भावस्था के शुरुआती लक्षणों में जी मिचलाना, उल्टी होना, कई बार पेशाब जाना आदि शामिल होते हैं। प्रेगनेंसी के फर्स्ट वीक में आपको शरीर में थकान भी महसूस हो सकती है। यह थकान आपके नौवें महीने तक भी चल सकती है। आपके प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में यानी कि फर्स्ट वीक में सर में दर्द हो सकता है और पैरों में सूजन भी हो सकती है। प्रेगनेंसी के वक्त गर्भवती महिला के मुंह का स्वाद कड़वा हो जाता है। इससे भी समझ जाना चाहिए कि आपकी प्रेगनेंसी शुरू हो चुकी है। ऐसे में भोजन के बजाय सिर्फ खट्टी चीज़ें खाने का ही मन करता है। अब बात करते हैं कि आपके शरीर में क्या-क्या बदलाव आते हैं। गर्भावस्था के शुरुआती दिनों में प्रेग्नेंट महिला को ब्रेस्ट में अचानक से भारीपन महसूस होता है। वहीं कुछ महिलाओं को चेहरे पर अचानक से झाइयाँ नजर आने लगती है। यह बदलाव गर्भावस्था के शुरुआती छः महीने में हो सकता है। यहाँ तक कि कुछ महिलाओं को यही लक्षण गर्भावस्था के आखिरी छः महीने में होता है। अब बात करते हैं बच्चे के विकास के बारे में। प्रेगनेंसी के पहले हफ्ते में निषेचित अंडे में विभाजित हो जाता है। कोशिकाओं के इस गोले को विज्ञान की भाषा में ब्लास्टोसाइट कहते हैं। अब बात करते हैं अगर आपकी अल्ट्रासाउंड की जाए तो आपका बेबी कैसा दिखेगा। तो पहले शुरुआती हफ्ते में बच्चे की कोई भी अल्ट्रासाउंड इमेज नहीं आती है। अब बात कर लेते हैं डाइट के बारे में। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, हरी सब्जियां खाएं, फल, साबुत अनाज खाएं, दालों को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। विटामिन सी वाले फल भी ज़रूर खाएं, लेकिन विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं खाना है, इससे मिसकैरेज होने का चांस बढ़ जाता है। आपको कम मात्रा में खाना है और फलों का अच्छे से सेवन करना है। अगला टिप्स है और आखिरी टिप्स है, स्वस्थ जीवन शैली अपनाएं, नशे से दूर रहें, फॉलिक एसिड को अपने खाने में ज़रूर शामिल करें। आप हल्की फुल्की कसरत भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा उछल कूद आपको नहीं करना है क्योंकि इससे भी गर्भपात हो सकता है। आपको शुरुआती समय में यात्रा नहीं करना चाहिए, इससे भी गर्भपात का खतरा बढ़ जाता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। मैं हर एक कमेंट पढ़ती हूँ। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं जल्द से जल्द आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगी। आपकी गर्भावस्था काफ़ी सुखमय बीते, इसकी मैं दिल से कामना करती हूँ। हमारे चैनल से जुड़े रहें, स्वस्थ रहें।